हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी के चैनल में आपका स्वागत है। आज हम Rpsc 1st grade gk में 19वां topic स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसका नाम है कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय केजीबीवी। इससे पहले हम 18 topic कंप्लीट कर चुके हैं। आपका बहुत सहयोग रहा है। अगर आपको मेरी मेहनत पसंद आ रही है तो इसे लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। तो आज का हमारा 19वां topic है कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय शैक्षिक प्रबंधन का 19वां topic है। केजीबीवी, केजीबीवी की स्थापना भारत सरकार ने जुलाई 2004 में की थी तथा वर्तमान में सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत यह कार्यक्रम संचालित है। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय जो है उसकी स्थापना भारत सरकार ने जुलाई 2004 में की थी तथा वर्तमान में सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत यह कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय कार्यक्रम संचालित होता है। केजीबीवी का नामकरण जो है वो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की पत्नी कस्तूरबा देवी के नाम पर रखा गया था। अब आते हैं केजीबीवी का उद्देश्य तथा संकल्पना क्या कहती है। केजीबीवी विद्यालयों का उद्देश्य वंचित वर्ग की उन बालिकाओं को मुख्य धारा से जोड़ना है जो कठिन परिस्थितियों और दुर्गम स्थानों में रहने के कारण प्राथमिक कक्षाओं के बाद विद्यालय नहीं जा सकी, लेकिन अब आगे पढ़ना चाहती हैं, लेकिन आयु समकक्ष कक्षाओं में अध्ययनरत बालिकाओं से अधिक हो चुकी हैं, उनकी आयु अधिक हो चुकी है, लेकिन अब वो आगे पढ़ना चाहती हैं। तो उनका उद्देश्य क्या है कि ऐसी बालिकाओं का चयन कर इन विद्यालयों में प्रवेश दिलवाए जाने का प्रावधान केजीबीवी विद्यालयों में किया गया है कि इनकी आयु अधिक हो गई है, फिर भी इन्हें केजीबीवी विद्यालयों में इनका चयन कर इन्हें शिक्षा दिलाई जाए और इन्हें मुख्य धारा से जोड़ा जाए। क्षेत्र क्या होता है केजीबीवी का? सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े तथा अल्पसंख्यक बाहुल्य शहरी क्षेत्रों में कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय संचालित हैं। सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत जो क्षेत्र शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े हैं तथा अल्पसंख्यक बाहुल्य शहरी क्षेत्र जो हैं वहां पर कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय संचालित हैं। इन विद्यालयों में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग और अल्पसंख्यक तथा गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों की बालिकाओं का अध्ययन करवाया जाता है। वर्तमान में जो है सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े 186 विकास खंड हैं, जिनकी ग्रामीण महिला साक्षरता दर राष्ट्रीय महिला साक्षरता दर से 46% से कम है। ये देख लो, ये पिछले एग्जाम में आ गया था क्वेश्चन। ये देखिए कि 1 अप्रैल 2008 से कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालयों की स्थापना के लिए योग्य पात्र या शैक्षिक खंड है। इसमें तीसरा ऑप्शन राइट है, शैक्षिक खंड जहां ग्रामीण महिला साक्षरता 46.13% से कम है वहां पर कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय स्थापित किए जाएंगे। तो आप हर तो हर पॉइंट ध्यान से पढ़िए।
ग्रामीण महिला साक्षरता दर राष्ट्रीय महिला साक्षरता से छियालीस प्रतिशत से कम है, वहां पर केजीबीवी खोले गए हैं। तथा जेंडर गैप कितना है, जेंडर गैप में अंतर कितना है, बीस प्रतिशत से अधिक अंतर है पुरुष साक्षरता दर और महिला साक्षरता दर में। तथा राजस्थान के ऐसे चौदह शहरी क्षेत्र जिनमें अल्पसंख्यक बीस प्रतिशत से अधिक निवास करते हैं, राजस्थान के चौदह ऐसे शहरी क्षेत्र हैं जहां पर अल्पसंख्यक बीस प्रतिशत से अधिक निवास करते हैं, वहां पर कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय खोले गए हैं। इस प्रकार राजस्थान में कुल कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालयों की संख्या कितनी है? एक सौ छियासी तो विकासखंड जो शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े हैं तथा चौदह कौन से हैं? अल्पसंख्यक हैं। चौदह शहरी क्षेत्र, वो चौदह अल्पसंख्यक शहरी क्षेत्र हैं, तो एक सौ छियासी प्लस चौदह कितने हो गए? दो सौ। तो राजस्थान में कुल कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय की संख्या कितनी है? दो सौ। अब आते हैं केजीबीवी की संरचना। भारत में जो है वो तीन प्रकार के मॉडल तैयार किए गए हैं कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय के लिए। प्रथम मॉडल में छात्रों की संख्या कितनी होगी? सौ से एक सौ पचास स्टूडेंट्स की संख्या होगी। स्कूल कहां पर खुलेगा? आवास में, आवास होगा आवासीय। और राजस्थान में प्रथम मॉडल के अंतर्गत कितने आवासीय विद्यालय खोले गए हैं कस्तूरबा गांधी? एक सौ तिरसठ स्कूल खोले गए हैं। फिर दूसरे मॉडल में स्टूडेंट की संख्या कितनी होगी? पचास। ये भी सेम है, आवास में खुलेगा स्कूल, आवासीय होगा, लेकिन राजस्थान में दूसरे मॉडल का अभी कस्तूरबा गांधी विद्यालय एक भी नहीं है। फिर आएगा तीसरा मॉडल। तीसरे मॉडल में छात्राओं की संख्या है पचास से सौ और कहां खुलेगा स्कूल? पास के उच्च प्राथमिक विद्यालय में, आवासीय होगा। और राजस्थान में तीसरे मॉडल पर कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय की संख्या कितनी है? सैंतीस है। तो एक सौ तिरसठ प्लस सैंतीस कितने हो गए? दो सौ। तो राजस्थान में कुल कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय आवासीय विद्यालय की संख्या कितनी है? दो सौ। वर्तमान में मॉडल एक में एक सौ इकसठ छात्रावासों में सौ बालिकाएं पढ़ती हैं तथा दो छात्रावासों में एक सौ पचास बालिकाएं अध्ययन करती हैं। मॉडल एक में एक सौ तिरसठ छात्रावास हैं, जिनमें एक सौ इकसठ छात्रावासों में तो सौ बालिकाएं पढ़ती हैं तथा दो छात्रावासों में एक सौ पचास बालिकाएं पढ़ती हैं। तो एक सौ इकसठ और दो तो एक सौ तिरसठ मॉडल वन में तथा मॉडल तीन में बाईस छात्रावासों में तो पचास बालिकाएं पढ़ती हैं, जबकि पंद्रह छात्रावासों में सौ बालिकाएं अध्ययन करती हैं। मॉडल तीन में कुल सैंतीस आवासीय विद्यालय हैं, जिनमें बाईस छात्रावासों में तो पचास छात्राएं अध्ययन करती हैं, जबकि बाकी बचे पंद्रह छात्रावासों में सौ बालिकाएं अध्ययन करती हैं। इन तीन मॉडल में से राजस्थान में केवल मॉडल एक को और मॉडल तीन को अपनाया गया है। मॉडल दो का राजस्थान में कोई भी केजीबीवी स्थापित नहीं है। राजस्थान में स्वीकृत समस्त दो सौ केजीबीवी सुचारू रूप से संचालित हैं। इनमें एक सौ तिरसठ तो मॉडल वन में है तथा सैंतीस मॉडल तीन के हैं।
कक्षा छह से आठ के लिए संचालित कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय राज्य सरकार द्वारा अधिसूचना जारी कर राजकीय बालिका उच्च प्राथमिक विद्यालयों के समकक्ष घोषित किए गए हैं। जो छह से आठ तक के संचालित कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय जो हैं वो राज्य सरकार द्वारा अधिसूचना जारी करके राजकीय बालिका उच्च प्राथमिक विद्यालयों के समान घोषित कर दिए गए हैं। सत्र 2011-12 से 12 से सत्र 2011-12 से कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय को कक्षा 6 से 12वीं तक बढ़ाया गया है। सत्र 2011-12 से कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय को कहां तक कर दिया गया है? 12वीं तक कर दिया गया है। केजीबीवी में सत्र याद रखें आप, पूछ सकता है किस सत्र से कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय को 12वीं तक कर दिया गया है, तो 2011-12 सत्र से। कस्तूरबा गांधी विद्यालय में नव प्रवेशी, नया प्रवेश लेने वाली बालिकाओं के संबंध में क्षमता के अनुसार रिक्त सीटों पर निम्न श्रेणी की बालिकाओं को प्रवेश दिया जाता है। ब्रिज कोर्स के माध्यम से कक्षा पांच उत्तीर्ण बालिकाएं, दसवीं, दस से बड़ी उम्र की और चौदह से बड़ी उम्र की आयु वर्ग की ड्रॉप आउट या अनामांकित बालिकाएं, मेला ढोने वाले परिवारों की बालिकाएं, विशेष आवश्यकता चाइल्ड विथ स्पेशल नीड वाली बालिकाएं, एचआईवी या एड्स से ग्रसित अभिभावकों की बालिकाओं को, अन्य विशेष परिस्थिति वाली बालिकाएं जैसे विधवा की पुत्री, अनाथ आदि, जिनके आवास की परिधि के तीन किलोमीटर के क्षेत्र में उच्च प्राथमिक विद्यालय नहीं है, उन्हें केजीबीवी में रिक्त सीटों पर बालिकाओं को प्रवेश दिया जाता है। अब आता है कि केजीबीवी में प्रवेश के लिए प्राथमिकता निर्धारण क्या है। शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े विकास खंडों की अनामांकित या ड्रॉप आउट बालिकाओं को निम्न श्रेणीवार प्राथमिकता से प्रवेश दिया जाएगा। अनुसूचित जाति की बालिकाएं जो कि सिर पर मेला ढोने वाले परिवारों की बालिकाएं हैं, उन्हें प्राथमिकता दी जाएगी। अनुसूचित जनजाति की बालिकाएं, अन्य पिछड़ा वर्ग की बालिकाएं, अल्पसंख्यक वर्ग की बालिकाएं, गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले किसी भी वर्ग के परिवारों की बड़ी उम्र की वे बालिकाएं जो कि विद्यालय में नामांकित नहीं है तथा किसी कारणवश प्रारंभिक शिक्षा पूर्ण नहीं कर सकी हैं, पलायन करने वाले परिवारों की बालिकाएं, तो इन्हें शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े विकास खंडों की अनामांकित ड्रॉप आउट बालिकाएं माना जाएगा और उन्हें श्रेणीवार प्राथमिकता से प्रवेश दिया जाएगा। फिर इसके अलावा मुस्लिम अल्पसंख्यक बाहुल्य शहरी क्षेत्रों के लिए स्वीकृत चौदह केजीबीवी हैं। याद रखिएगा ये फैक्ट कि मुस्लिम अल्पसंख्यक बाहुल्य शहरी क्षेत्रों के लिए कुल कितने राजस्थान में कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय स्वीकृत हैं, तो चौदह स्वीकृत हैं। उन्हें अल्पसंख्यक समुदाय की बालिकाओं को प्राथमिकता से प्रवेश दिया जाएगा।
सामान्य कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में पिचहत्तर प्रतिशत सीटों पर एससी एसटी बालिकाओं को प्राथमिकता से प्रवेश देना होगा, जबकि 25 प्रतिशत सीटों पर ओबीसी, अल्पसंख्यक या जनरल वर्ग की बीपीएल परिवार की बालिकाओं को प्रवेश दिया जा सकता है। याद रखिएगा, सामान्य कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में पिचहत्तर प्रतिशत सीटों पर एससी एसटी बालिकाओं को प्राथमिकता से प्रवेश दिया जाएगा, जबकि 25 प्रतिशत सीटों पर ओबीसी, अल्पसंख्यक या जनरल वर्ग की बीपीएल परिवार की बालिकाओं को प्रवेश दिया जा सकता है। अल्पसंख्यक वर्ग के लिए स्वीकृत चौदह कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में पिचहत्तर प्रतिशत प्राथमिक अल्पसंख्यक वर्ग को दिया जाना अपेक्षित है स्थान प्रवेश। अल्पसंख्यक वर्ग की बालिकाओं को अगर प्रवेश नहीं मिलता है, उस स्थिति में शेष सीटों पर ही अन्य वर्ग की बालिकाओं को प्रवेश दिया जा सकता है। इसके लिए प्राथमिकता क्रम क्या होगा? अगर अल्पसंख्यक वर्ग की बालिकाएं प्रवेश नहीं ले पाती हैं, पिछहत्तर प्रतिशत प्राथमिक अल्पसंख्यक वर्ग प्रवेश होगा चौदह केजीबीवी में। अगर ये नहीं ले पाती है तो प्राथमिकता क्रम होगा इसकी अल्पसंख्यक के बाद एससी, फिर आएगा इसके बाद एसटी, फिर आएगा बीपीएल और फिर आएगा ओबीसी और अल्पसंख्यक के क्रम में प्राथमिकता दी जाएगी। अब आता है केजीबीवी प्रवेश व संबलन समिति का गठन। केजीबीवी प्रवेश व संबलन समिति का अध्यक्ष कौन होता है? बीआरसीएफ या बीईओ। संबंधित सीआरएफ या सीआरसीएफ या नोडल अधिकारी होगा इसमें सचिव सदस्य। सदस्य और कौन होंगे? प्रधानाध्यापिका व वार्डन और खंड के समस्त सीआरएफ इसमें सदस्य होंगे। तो याद रखिएगा, केजीबीवी प्रवेश व संबलन समिति में अध्यक्ष कौन होता है? बीआरसीएफ या बीईओ। फिर आती है विद्यालय प्रबंध समिति एसएमसी, जो कि अपन पढ़ चुके हैं पहले। केजीबीवी विद्यालयों का संचालन तेरह सदस्यीय एसडीएमसी करेगी, लेकिन आरटीई 2009 के अनुसार अब इसका संचालन विद्यालय प्रबंध समिति एसएमसी द्वारा किया जाएगा। स्टार्टिंग में कहा गया था कि केजीबीवी विद्यालयों का संचालन कौन करेगी? तेरह सदस्यीय एसडीएमसी करेगी, लेकिन आरटीई 2009 के अनुसार अब इनका संचालन कौन करेगा? विद्यालय प्रबंध समिति एसएमसी द्वारा किया जाएगा। जिसमें सुविधाएं क्या मिलेगी? अब सुविधाएं क्या मिलती हैं? प्रति माह सौ रुपए की special term deposit receipt STDR राशि बालिकाओं के निजी बचत खाते में जाती है केजीबीवी में, प्रति माह सौ रुपए। आवास व्यवस्था है यहाँ पर, दोनों समय का भोजन और नाश्ता मिलता है। समस्त 200 केजीबीवी के स्वयं के भवन है, ये इसमें सुविधाएं मिलती हैं। अब आती है स्टाफ व्यवस्था क्या होती है यहाँ की। इन विद्यालयों में दो प्रकार के कार्मिक होंगे, पहली तो होगी प्रतिनियुक्त अध्यापिकाएं, दूसरी होगी एजेंसी के माध्यम से नियुक्त कार्मिक। मॉडल एक में पांच शिक्षिकाएं प्लेसमेंट एजेंसी के माध्यम से कार्यरत शिक्षिका को सम्मिलित कर रखे जाने का प्रावधान है। मॉडल एक में पांच शिक्षिकाएं होंगी जो कि प्लेसमेंट एजेंसी के माध्यम से कार्यरत शिक्षिका को शामिल किए जाने का इसमें प्रावधान किया गया है।
प्लेसमेंट एजेंसी के माध्यम से कार्यरत शिक्षिकाएं नहीं होने पर मॉडल एक में पांच शिक्षिकाएं शिक्षा विभाग से प्रतिनियुक्त कर पर प्रतिनियुक्ति पर रखे जाने का प्रावधान है। अगर पांच शिक्षिकाएं प्लेसमेंट एजेंसी से नहीं, नहीं भर पाते इनके पद, तो पांच शिक्षिकाएं शिक्षा विभाग से प्रतिनियुक्ति पर रखे जाने का प्रावधान है मॉडल एक में। फिर आएगा मॉडल तीन में दो शिक्षिकाएं शिक्षा विभाग से प्रतिनियुक्ति पर रखी जाएगी या फिर प्लेसमेंट एजेंसी के माध्यम से कार्य करेगी। केजीबीवी में शिक्षिकाओं की प्रतिनियुक्ति पॉलिसी के अंतर्गत शिक्षिकाओं को केजीबीवी में आवासीय रहना अनिवार्य है। यह आप याद रखना कि कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में शिक्षिकाओं की आगे प्रतिनियुक्ति पॉलिसी के अंतर्गत शिक्षिकाओं को केजीबीवी में अवश्य रहना अनिवार्य है। अगर वो प्रतिनियुक्ति पर नियुक्त होती हैं तो उन्हें केजीबीवी के आवास में रहना अनिवार्य है। इसके लिए शिक्षिकाओं को दस प्रतिशत मकान किराया भत्ता और पंद्रह प्रतिशत हार्ड ड्यूटी भत्ता आवासीय सेवाएं देने पर दिए जाते हैं। दस प्रतिशत तो मकान किराया मिलेगा और पंद्रह प्रतिशत हार्ड ड्यूटी भत्ता आवासीय सेवा देने पर दिए जाएंगे। अब आती है केजीबीवी में कौन कौन सी गतिविधियां कराई जा रही हैं, केजीबीवी में कौन कौन सी गतिविधियां संचालित होती हैं। केजीबीवी शिक्षिकाओं के प्रशिक्षण किए जाते हैं, कंडेंस्ड कोर्स द्वारा अध्ययन करवाया जाता है, शैक्षिक किशोरी मेले का आयोजन होता है, शैक्षिक भ्रमण का भी आयोजन होता है, व्यावसायिक प्रशिक्षण इसमें दिया जाता है, गरिमा पेटी, केजीबीवी ऑनलाइन सॉफ्टवेयर, सीसीई आधारित प्रशिक्षण, केजीबीवी जिला, संभाग, राज्य स्तर पर खेलकूद और सांस्कृतिक प्रतियोगिताओं का आयोजन, मोटिवेशन कैंप्स का आयोजन और स्वयंसेवी संस्थाओं का सहयोग। तो यह आपका हो गया टॉपिक कंप्लीट आपका कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक पढ़ते रहिए आपके अपने चैनल के साथ। जय हिंद, जय भारत।